क्या भारत में नहीं खेला जाएगा ipl 2024? क्या ipl auction के बाद ipl के मैचेस भी चले जाएँगे आउट ऑफ इंडिया? क्या जनरल इलेक्शंस की वजह से ipl जाएगा इंडिया से बाहर? शायद ऐसे ही कुछ सवाल इस समय हर इंडियन फैन के मन में उठ रहे होंगे। दुनिया की सबसे मुश्किल टी ट्वेंटी लीग कहाँ खेली जाएगी, ये कोई नहीं जानता। आखिर ipl मैचेस के होस्टिंग को लेकर क्या कह गए राजीव शुक्ला? इन सभी सवालों के जवाब देने वाला हूँ मैं इस वीडियो में, इसलिए एंड तक मेरे साथ बने रहिए। अब ये बात तो आप सबको पता है कि भारत में इस साल जनरल इलेक्शंस होने हैं। अब क्या जनरल इलेक्शंस का इंपैक्ट ipl पर भी होगा? इस पर सस्पेंस बना हुआ है। दरअसल इससे पहले लोकसभा चुनाव 2019 के दौरान ipl का आयोजन भारत में ही हुआ था, लेकिन ipl 2009 और 2014 का आयोजन विदेशी सरजमी पर हुआ था। ipl 2014 दुबई में खेला गया था, जबकि ipl 2009 का आयोजन साउथ अफ्रीका में हुआ था। लेकिन इस बार क्या होगा? इस सवाल का जवाब दिया है बीसीसीआई के उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला ने। राजीव शुक्ला ने एक इंटरव्यू में बात करते हुए कहा, ipl 2024 सीजन भारतीय सरजमी पर खेला जाएगा या विदेशी सरजमी पर, फिलहाल इस बारे में कोई फैसला नहीं हुआ है। राजीव शुक्ला ने कहा, हम सरकार के साथ बात करेंगे, उसके बाद इस पर फाइनल डिसीजन लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इंडियन गवर्नमेंट के साथ हमारी बातचीत चल रही है। ऐसे में केंद्रीय गृह मंत्रालय तय करेगा कि ipl 2024 सीजन भारतीय सरजमी पर खेला जाएगा या नहीं। इसके साथ ही राजीव शुक्ला ने वुमेन्स ipl के वेन्यू पर भी बात की। उन्होंने कहा कि विमेन प्रीमियर लीग के दूसरे सीजन के मैचेस बेंगलुरु और दिल्ली में खेले जाएँगे, यानी इस सीजन के मुकाबले सिर्फ दो वेन्यू पर होंगे। राजीव शुक्ला ने कहा कि वुमेन्स प्रीमियर लीग के लिए तैयारी चल रही है। विमेन प्रीमियर लीग के आधे मैच बेंगलुरु में और आधे दिल्ली में होंगे। वहीं ऐसा माना जा रहा है कि ipl 2024 सीजन का आगाज 22 मार्च से हो सकता है। हालाँकि अभी इस पर अभी कोई ऑफिशियल जानकारी सामने नहीं आई। अब सवाल ये उठता है कि क्या जनरल इलेक्शंस का इंपैक्ट ipl पर भी पड़ेगा? तो इसका जवाब है, ipl एक बड़ा टूर्नामेंट है, इसकी धूम पूरे देश में होती है। भारत की ही नहीं, कई देशों के बड़े-बड़े खिलाड़ी इस टूर्नामेंट में हिस्सा लेते हैं। ऐसे में पूरे दो महीने तक मैचों के दौरान सिक्योरिटी के पुख्ता इंतजाम करने होते हैं। लोकसभा चुनाव के कारण इन सुरक्षा इंतजामों में थोड़ी कमी आने की पॉसिबिलिटी रहती है, क्योंकि चुनावों के दौरान भी बड़े स्तर पर सुरक्षा कर्मी देश भर में तैनात होते हैं। फिर चुनाव के वक्त माहौल गड़बड़ाने का भी डर बना रहता है। चुनाव के वक्त मैच होने से लॉ एंड ऑर्डर में भी बहुत कुछ बदलाव लाने की जरूरत होती है। ऐसे में पास्ट में इलेक्शंस की वजह से ipl साल 2009 और 2014 में भारत से बाहर कराया गया था। तो क्या इस बार भी ipl बाहर चला जाएगा? चलिए अब इस सवाल का भी जवाब तलाशने की कोशिश करते हैं।
आप सभी को याद होगा कि साल 2019 में भी देश में लोकसभा के इलेक्शन हुए थे, लेकिन उस साल ipl देश से बाहर ना जाकर देश में ही आयोजित कराया गया था। तब चुनावों और मैचों के दौरान सुरक्षा इंतजामों में बेहतर बैलेंस नजर आया था। मैचों की तारीखों को भी वोटिंग फेज को देखते हुए निर्धारित किया गया था। अब क्योंकि इस बार भी इलेक्शंस होने हैं, ऐसे में ipl के शेड्यूल और वेन्यूज का डिसीजन भी बीसीसीआई जनरल इलेक्शंस को देखते हुए ही डिसाइड करेगा। वैसे आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए, क्या इस बार ipl को एक बार फिर भारत से बाहर कराना चाहिए या नहीं? आ, और फटाफट बताइएगा कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे पेज को फॉलो करिए।